हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? मैं हूं neeraj kumar kaithal और आप देख रहे हैं for nurses preparation YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ important Bacterial Diseases की, जिनसे अक्सर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में उनके कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म के बारे में पूछा जाता है। Let's begin our today's video. Cholera, Hindi में जिसे आप हैजा रोग के नाम से जानते हैं, इसका कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म या इसका कारण होता है विब्रियो कॉलेरा बैक्टीरिया। इसके अंदर पर्सन को वॉमिटिंग और डायरिया दोनों कंडीशन होती हैं और इस डिजीज़ कंडीशन से डेथ रेट काफ़ी है। इसका मुख्य कारण, इस डिजीज़ से सफरिंग पर्सन में डेथ का मुख्य कारण होता है डिहाइड्रेशन। नेक्स्ट डिजीज़ कंडीशन आता है निमोनिया। निमोनिया का इंपॉर्टेंट कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म बैक्टीरिया है न्यूमोकोकाई। ये पर्सन के मुख्य रूप से फेफड़ों को प्रभावित करता है, लंग्स को प्रभावित करता है। वेरी इंपॉर्टेंट, आपसे पूछा जाता है कि यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन का मोस्ट कॉमन कॉज कौन सा है, तो आपको कहना है ई कोलाई बैक्टीरिया, जिसे आप इकोरेरिया कोलाई के नाम से, इस्टीरिया कोलाई बैक्टीरिया के नाम से भी जानते हैं। अक्सर एग्जाम्स में यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट है important peptic ulcer. Peptic ulcer का यदि आपसे पूछा जाए कि कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म बैक्टीरिया के रूप में कौन सा माना जाए, तो आप कहेंगे हेलिकोबैक्टर पाइलोरी, या जिसे हम एच पाइलोरी के नाम से भी जानते हैं। हेलिकोबैक्टर पाइलोरी पेप्टिक अल्सर का मोस्ट कॉमन कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म माना जाता है। नेक्स्ट आता है बॉर्शेला पर्टुसिस, जिसे आप वूपिंग कफ के नाम से भी जानते हैं। इसे हंड्रेड डे कफ के नाम से भी जाना जाता है। इसका कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म है Bordetella pertussis. Next disease condition आती है प्लेग। किसी समय प्लेग से मरने वाले लोगों की संख्या करोड़ों में थी। ये इसका कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म है यर्सिनिया पेस्टिस। चूहों के पंजों में ये पाया जाता है और वहीं से ये स्प्रेड हुआ था। नेक्स्ट आता है इंपॉर्टेंट ट्यूबरकुलोसिस डिजीज़, जिसे बैरोमीटर ऑफ सोशल वेलफेयर के नाम से भी जानते हैं। इसका कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म है mycobacterium tuberculosis. Next syphilis. Syphilis एक सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ है जिसका कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म ट्रिपोनिमा पैलिडियम है। ये भी एग्जाम्स में अक्सर पूछा जाता है। नेक्स्ट कंडीशन है एक्यूट रूमेटिक फीवर। इसका कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म है स्ट्रेप्टोकोकाई। नेक्स्ट आता है टिटनस, जिसे आप सिंपली टीटी के नाम से भी जानते हैं। टिटनस जो डिजीज़ है इसे आप लॉकजो के नाम से भी जानते हैं। लॉकजो कंडीशन के अंदर पर्सन की जो मसल्स हैं उनमें अकड़न आ जाती है, मूवमेंट लॉस हो जाती है, जिसकी वजह से उसका रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट प्रॉपरली काम नहीं कर पाता और पर्सन की डेथ तक हो सकती है। इस टिटनस डिजीज़ का कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म है क्लॉस्ट्रीडियम टिटेनी।
नेक्स्ट हम बात करते हैं डिप्थीरिया। डिप्थीरिया डिजीज का कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म है कॉर्नी बैक्टीरियम डिप्थीरिया। नेक्स्ट है मेनिंगोकोकल मेनिंजाइटिस। इसका कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म बैक्टीरिया के रूप में जाना जाता है Neisseria meningitidis. Next disease condition है ब्रूसेलोसिस। इसका कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म है Brucella. Important disease condition typhoid fever. Typhoid fever basically हमारी इंटेस्टाइन्स को प्रभावित करती है। इसका कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म है साल्मोनेला टाइफी। नेक्स्ट आता है gonorrhoea. It is also a sexually transmitted disease और STD. Causative organism is Neisseria gonorrhoeae. Next important leprosy disease. Leprosy को हम हैंसन डिजीज के नाम से भी जानते हैं। इसका कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म है माइकोबैक्टीरियम लेप्रे। सो एवरीवन, ये थे कुछ important bacterial disease with their causative organism. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो please click upon the like button, share this video with your friends and subscribe our YouTube channel for nurses preparation for more such interesting videos. All the best.